हम सोच रहे थे कि ये कुछ गुम्रह लोग हैं जिनके अकल टिखाने हैं नहीं और वो हालात का फाइदा लेने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन एक दो दिन से लग रहा है कि इन ताक्तों को मरकजी हकूमत की जो तंजीम है उनकी ना सिर्फ इजाज़त है बलके उनका आशिरवा भी है परसों एक रियासत के गवर्णर ने खुलन खुला मुल्क को ये कॉल दी कि कश्मीरियों का बॉयकॉट होना चाहिए उनसे कोई सामान नहीं खरीदा जाना चाहिए अमर्नाथ की यात्रा के लिए यहां लोग नहीं आने चाहिए टूरिजम में वो बाकी जबे जाएं लेकिन किसी टूरिस्ट को कश्मीर नहीं आना चाहिए और हम ये बैठे सोच रहे थे कि इस बात की मजब्मत होगी और हाइस लेवल पे होगी हम उमीद कर रहे थे कि जिस प्रधान मंतरी जिस वजिर आजम को हमने लाल किले से सुना था ये कहते हुए कि कश्मीरियों को गोली और गाली से नहीं गले लगाके हम करीब लाना चाहिए उस वजिर आजम से हम दो अलफाज सुनते ये कहते हुए कि ये जो गवर्णर साब ने कहा गलत कहा उनको इस तरह का नहीं कहना चाहिए था चलिए वजीर आजम साब बहुत सी चीजों में मसरूफ रहे कमसकम हो मिनुसर साब से हम सुनते कि इस तरह की चीजों को इजाज़त नहीं दी जाएगी